दिखाएँगे जो भोपाल की एक ऐसी कॉलोनी की है जहाँ हर एक घर में पथरी का मरीज मौजूद है। दरअसल भोपाल शहर में चार दशक पहले हुई त्रासदी को लोग आज भी भुला नहीं पाए हैं। दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी में यूनियन कार्बाइड फैक्ट्री में 350 मीट्रिक टन रासायनिक कचरे ने तबाही का मंजर खड़ा कर दिया था। भोपाल के लोग आज भी गैस कांड के दंश को झेल रहे हैं। करीब 40 साल से इन लोगों को शुद्ध पानी का इंतजार है। देखिए भोपाल से NDTV MPCG की एक खास रिपोर्ट।
Bhopal gas trasdi का दंश आज भी कई लोग झेल रहे हैं और ये बात सबसे पहले जब सामने आई जब यहाँ पर कार्बाइड फैक्ट्री के आसपास रहने वाले जो तमाम लोग हैं उनको आज भी यानी कि करीब 40 साल बाद भी दूषित पानी पीने के लिए मिल रहा है। यानी कि जो पानी है उसमें जो है कहीं ना कहीं केमिकल्स हैं, मेटल्स हैं Bhopal gas tragedy के उस रासायनिक कचरे की जिसको आज तक नहीं हटाया गया है। मेरे पीछे आप ये जो लोग देख रहे हैं ये है बृज विहार कॉलोनी के लोग और फैक्ट्री के कुछ ही किलोमीटर दूर मैं कहूँगी ये कॉलोनी स्थित है। लेकिन यहाँ पर आप इन लोगों की हालत का अंदाज़ा भी नहीं लगा सकते क्योंकि यहाँ पर जो पानी आता है वो पीने की स्थिति में नहीं है। सबसे पहले आपको तस्वीरें दिखा दूंगी यहाँ पर जो है किस तरीके से आप देखेंगे ये जो स्टील की बाल्टियाँ हैं इन पर एक सफ़ेद कलर की परत जमी हुई है जो कि कहीं ना कहीं बता रही है कि पानी में जो टीडीएस क्वांटिटी है, क्वालिटी है वो काफ़ी ज़्यादा ख़राब है और ऐसे कई एलिमेंट्स हैं जो कि कहीं ना कहीं पानी को दूषित बनाते हैं। अगर हम देखेंगे यहाँ पर जो लोग हैं सबसे ये देखिए ये जो है पीने का पानी है और ये पीने के पानी का आप ये देखिए ये इतना सफ़ेद है कि किसी को भी इसको पीने से पहले देखने में एक बार डर लग जाए। हमारे साथ यहाँ पर कई लोग मौजूद हैं। सर सबसे पहले मैं आपसे ही जानूंगी आ, क्या कुछ परेशानियां हैं, आखिर क्यों 40 साल बाद भी इतना आप लोग तरस रहे हैं, क्या किसी से बातचीत नहीं हुई?
मैडम, यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट के ने बयालीस जो क्षेत्र थे इनको प्रदूषित घोषित किया गया था। इन प्रदूषित क्षेत्रों में सुप्रीम कोर्ट ने आदेश दिया था नगर निगम को कि आप इन बस्तियों के अंदर आप शुद्ध पेयजल मुहैया कराएंगे। न, नगर जो हमारी जो बस्ती है Brij Vihar Colony निशातपुरा क्षेत्र के अंतर्गत ही आती है, निशातपुरा क्षेत्र में ही है। इसमें भी स्वच्छ पेयजल मुहैया कराने के आदेश सुप्रीम कोर्ट, माननीय सुप्रीम कोर्ट के द्वारा दिए गए थे। हमारी कॉलोनी को प्राइवेट कॉलोनी बताकर हम लोगों को प्रदूषण से वंचित किया रखा हुआ है। क्या प्रदूषण क्या प्राइवेट कॉलोनी और आ, आ, सरकारी कॉलोनी देखकर घुसता है क्या? मेरा सवाल सरकार से, शासन से ये है।
कितनी परेशानी
के बाद से मैडम परेशानी झेल रहे हम लोग और सभी जगह गए हैं, जिला न्यायालय में, ये आपके कलेक्ट्रेट में भी गए हैं, नगर निगम में भी गए, संभाग आयुक्त के यहाँ भी गए हैं, वल्लभ भवन भी गए हैं, लेकिन हर जगह जाने के बाद एप्लीकेशन हर जगह लगाए, लेकिन आज दिनांक तक हम लोग वहीं के वहीं हैं, कुछ नहीं हुआ।
आप लोगों का ऑपरेशन भी हुआ है कुछ लोगों का, किस किस का हुआ है ऑपरेशन? आपका हुआ है ऑपरेशन?
आ, कितना क्या किडनी में स्टोन का ऑपरेशन हुआ है?
मैडम जी मेरे को पथरी हो गई थी तो गोल बिल्डर ही निकाल दिया गया। परेशानी तकलीफ अब भी तकलीफ़ है पेट दुखता है पानी के कारण पी नहीं सकते। ये बहुत पर, बड़ी परेशानी पानी की दिक्कत है।
कोई किसी ने सुनवाई नहीं की आपकी तो पैर की इतनी हालत खराब है।
बहुत हालत ख़राब है बहुत परेशान हूँ मैं बहुत परेशान हूँ।
हाँ आपका भी तो हुआ।
दवा
कुछ कह रही थी आप कुछ कह रही थी मैम?
खाने नहीं पचता है और गैस ज़्यादा भी हो रहा है हाथों पैर में दर्द हो गठिया बाई हो गया है पूरा और तबीयत ठीक भी नहीं रहती मेरी।
ये जो परेशानियाँ हैं कहीं ना कहीं इन तमाम जो रहवासी हैं उन्होंने अपनी बताई हैं। देखिए, एक इंसान की मूलभूत ज़रूरत क्या होती है कि उनको खाने के लिए कुछ सामग्री मिले, पीने के लिए सही पानी मिले, जिससे कि उनका शारीरिक जो स्वास्थ्य है वो सही रहे। लेकिन 40 साल हो चुके हैं और 40 साल से यहाँ के लोग सिर्फ इसी उम्मीद में हैं, जहाँ हमारा देश पचहत्तरवां अमृत महोत्सव मना रहा है आज़ादी का, लेकिन यहाँ पर जो है इनको उस दंश से आज़ादी नहीं मिल पा रही है जो कि आज से चालीस साल पहले भोपाल गैस ट्रेजेडी हुई थी। अभी देखना होगा कि फिलहाल कितनी सुनवाई इन लोगों की होती है, क्योंकि जिस तरीके से बताया जा रहा है कि पलायन लगातार यहाँ पर जारी है और लोग परेशान हो रहे हैं, तो कहीं ना कहीं ये बता रहा है कि यहाँ पर अभी तक विकास नहीं पहुँचा है। कैमरामैन अभिषेक सिंह के साथ अमृतांशी जोशी, एनडीटीवी इंडिया।